नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें हम UGC NET exam के सिलेबस में जो हमारी यूनिट है Communication, उसका एक टॉपिक है Mass Media और Society, उसके रिलेटेड 2012 से 2023 तक जो भी प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं वो क्वेश्चन करने वाले हैं। आपको पता ही होगा UGC NET exam में काफ़ी बार क्वेश्चन जो हैं वो रिपीट हो जाते हैं और ऑप्शन भी समटाइम्स रिपीट होते हैं। और इसी तरीके से हम Communication के सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे, जिस सीरीज़ आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी। आप सारी वीडियोस को ज़रूर देखना। इसके लिए आप हमारा चैनल Nimi G Net Pro ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। चलिए अब हम Mass Media और Society के बारे में थोड़ा सा बेसिक देख लेते हैं। देखिए, समाज की अवधारणा क्या है, कंसेप्ट क्या है सोसाइटी का। समाज है, समाज एक से अधिक लोग से बना हुआ है, उनका एक समुदाय है जिसमें मानवीय क्रियाकलाप में आचरण आ रहा है, सामाजिक सुरक्षा आ रही है और निर्वाह है। समाज है वो लोगों का ऐसा समूह है जिसमें लोग आपस में एक दूसरे से प्यार से, सहजता से रहते हैं। और दुनिया के जो सभी समाज हैं वो अपनी अपनी अलग अलग पहचान बनाए हुए हैं, अपने अपने रस्म रिवाजों का पालन कर रहे हैं। तो इसी तरीके से जो कम्युनि-, मास Communication क्या है, मास Communication है जनसंचार, जिसका अभिप्राय है कि बहुत सारी मात्रा में या भारी मात्रा में या भारी आकार में क्या है कि बिखरे हुए लोग हैं, अधिक मात्रा में लोग हैं, उन लोगों के तक संचार माध्यम से सूचना को पहुंचाना, किसी संदेश को पहुंचाना, वो होता है हमारा जनसंचार। किसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अथवा किसी, अम, किसी एक व्यक्ति से कई व्यक्तियों तक कुछ सार्थक चिन्हों के माध्यम से, संकेतों के माध्यम से किसी जानकारी को, किसी ज्ञान को, मनोभाव को, अपने थॉट्स को, अपनी नॉलेज का आदान प्रदान करना, तो ये संचार है। किसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक, मतलब जहाँ किसी एक व्यक्ति से कई व्यक्तियों तक कुछ सार्थक चिन्हों से या फिर किसी संकेतों से, सिंबल से, प्रतीकों से, संप्रेषण से सूचना या फिर कोई नॉलेज, जानकारी, ज्ञान देना, मनोभाव का जो आदान प्रदान करना है वो संचार ही है। संचार हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हमें क्या है, जो जनसंचार है इसके माध्यम से कुछ ही मिनटों में हमें जो खबर है वो मिल जाती है। हम टेलीविज़न से देख लेते हैं, आज के टाइम में तो हम मोबाइल फ़ोन से देख लेते हैं, जो भी जैसे कि क्रिकेट मैच चल रहा है, हम स्टेडियम में नहीं जाते तो भी हम लाइव बैठ के सीधा प्रसारण घर में देख सकते हैं।
जो जनसंचार है उसके प्रमुख कार्य क्या हैं? जनसंचार से हमें सूचना मिलती है, जहाँ किसी प्रकार की एजुकेशन, मनोरंजन, एजेंडा तय करना, विचार विमर्श करना, मनोरंजन करना, ये सब जन जनसंचार के प्रमुख कार्य हैं। कि जो जनसंचार है उसके माध्यम से लोगों को जागरूक बनाने में अहम भूमिका निभाई जा सकती है और इसके बिना तो आज के सामाजिक जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। ऐसे में ज़रूरी है कि हम जनसंचार माध्यम से प्रसारित और प्रकाशित सामग्री को निष्पक्ष तरीके से ग्रहण करने की बजाय सक्रिय तरीके से उस पर सोच विचार करें, फिर उसको हम स्वीकार करें। तो देखिए, ये तो हमने थोड़ा सा बेसिक देखा है। अगर इसके रिलेटेड आप फुल नोट्स, थ्योरी नोट्स चाहते हो तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। जब कंसेप्ट क्लियर होगा तो आपके क्वेश्चन भी आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो। तो अब हम जल्दी जल्दी से क्वेश्चन देख लेते हैं इसके रिलेटेड जो भी हैं।
दोस्तों, N T A U G C NET exam 2024 को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल सुपर बैच लॉन्च किया है, जिसमें पेपर फर्स्ट के रिलेटेड कंप्लीट स्टडी मटेरियल रहेगा। इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा? नंबर वन पे all ten unit study notes रहेंगे जो हिंदी इंग्लिश में रहेंगे। नंबर टू पे all ten units recorded lectures रहेंगे। नंबर थ्री पे 2012 से दिसंबर 2023 तक all previous year question paper रहेंगे, वो विद आंसर टिक रहेंगे। नंबर फोर पे 2012 से 2023 तक यूनिट वाइज क्वेश्चन रहेंगे। नंबर फाइव पे 2012 से 2023 तक टॉपिक वाइज क्वेश्चन रहेंगे। और इसके साथ साथ आपको फाइव फ्री बोनस भी दिए जाएंगे और इसके भी अलावा आपको फाइव सुपर बोनस भी मिलेंगे। फुल इन्फॉर्मेशन आप जहाँ से रीड कर सकते हो और इसके लिए आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो। फुल डिटेल के लिए और किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक और व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। Thank you दोस्तों।
क्वेश्चन देखते हैं, अभी कथन दिया हुआ है और तर्क दिया हुआ है। देखते हैं, media entertainment does not enhance the cultural level of society. Media से होने वाले मनोरंजन से समाज के सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि नहीं होती है। रीज़न देखते हैं, most media entertainment encourages escapism not content quality. Media से होने वाली अधिकांश मनोरंजन पलायनवाद को बढ़ावा दे रही है, ना कि अंतर वस्तु की गुणवत्ता को। ये कह रहे हैं कि जो मीडिया है उससे होने वाले मनोरंजन से समाज के सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि नहीं हो रही है। और फिर इन्होंने तर्क दिया है कि मीडिया से होने वाले अधिकांश मनोरंजन पलायनवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, दोनों ही सही है और आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है।
Media entertainment does not enhance the culture level of society. Media से होने वाला जो मनोरंजन है उससे समाज के सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि नहीं हो रही। तर्क है most media entertainment encourages escapism not content quality. Media से होने वाली अधिकांश जो मनोरंजन है वो सिर्फ पलायनवाद को ही बढ़ावा दे रही है। आज के ज़माने का जो मीडिया है ना वो क्वालिटी कंटेंट को बढ़ावा नहीं दे रहा है, वो सिर्फ अपने व्यूज़ के लिए इधर उधर से कुछ ना कुछ बात होती है, कुछ ना कुछ अपनी तरफ से बना के, तो वो इस तरीके से पलायनवाद को वो बढ़ावा दे रहा है। Next question, which of the following is a function of mass media. निम्नलिखित में से कौन सा एक Mass Media का कार्य है? ऑप्शन देखते हैं, to transmit culture, to formulate national policies, to help the industry takes its decisions, to stabilise to the share market. इसका जो राइट आंसर है वो है option number one, to transmit culture. देखिए जो Mass Media है वो संस्कृति को बढ़ावा नहीं दे रहा है, वो अलग बात है, दे रहा है या नहीं दे रहा वो अलग बात है, बट इसका जो एक फंक्शन है ना, जो काम है, इसकी ड्यूटी है, वो है टू ट्रांसमिट कल्चर, संस्कृति को प्रसारित करना इसका एक काम है Mass Media का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is a characteristic of modern mass media. निम्नलिखित में से कौन आधुनिक संचार मीडिया की विशेषता है? ऑप्शन देखते हैं, capital intensive, labour intensive, sustainable या फिर डेवलपमेंटल। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, पूंजी प्रधान, कैपिटल इंटेंसिव। जो आज का मॉडर्न मीडिया है वो पूंजी प्रधान है, मतलब कैपिटल इंटेंसिव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, gate keeping by media to ensure what audience consume to indicative of. Media द्वारा ये सुनिश्चित करने के लिए देहरी पर रहना कि दर्शकगण किसको पसंद करते हैं, ये किसका सूचक है। तो देखिए जो मीडिया है वो ये जानना चाहता है कि जो दर्शक हैं वो किस तरीके की चीज़ को पसंद कर रहे हैं, तो ये किस चीज, किस तरीके का साइन है, मतलब किसका सूचक है। ऑप्शन देखते हैं, the audience voice in media programming, media's control on society, feedback received by the media, media's role in creating culture. इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, जिसमें क्या है कि मीडिया कंट्रोल ऑन सोसाइटी, जो मीडिया है वो समाज पे नियंत्रण कर रहा है, ये इसका सूचक है। ये 2020 को क्वेश्चन आया था। Next question, because of new media, नए मीडिया से learning is no longer an assembly, नए मीडिया के कारण अधिगम अब निम्नलिखित में से इसका संग्रह नहीं है। ऑप्शन देखते हैं, लिबरल न्यूज़, sorry liberal views, technology based efforts, facts या फिर नॉलेज। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, फैक्ट्स, क्योंकि जो न्यू मीडिया है उसमें ज़्यादातर जो फैक्ट्स हैं उनको ऐड नहीं किया जाता है। 2021 का जो क्वेश्चन है, next question, the emergence of medias of communication in chronological sequences. संप्रेषण मीडिया में को इस तरीके से कालक्रम में लगाना है। ऑप्शन देखते हैं, रेडियो, न्यूज़पेपर, फिल्म, टेलीविज़न या फिर इंटरनेट। तो आपको पता ही है सबसे लास्ट में तो इंटरनेट ही आया है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, जिसमें सबसे पहले बी आर है, न्यूज़पेपर आया सबसे पहले, देन है देन फिल्म, फिर उसके बाद है रेडियो, फिर टेलीविज़न आया और लास्ट में इंटरनेट। ठीक है, तो जो 2022 का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, identify the correct sequence of media production process. Media production प्रक्रिया के सही क्रम की पहचान करनी है। तो ऑप्शन देखते हैं, कंटेंट प्रिपेयर करना, planning, production, transmission and last में है फीडबैक एनालिसिस। देखिए इसमें भी हमें पता ही है कि लास्ट में तो फीडबैक ही आता है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर। फोर के अकॉर्डिंग सबसे पहले बी आएगा, प्लानिंग करनी है, फिर देन क्या है, कंटेंट को प्रिपेयर करना है, देन प्रस्तुति करनी है उसकी, प्रोडक्शन करनी है, फिर ट्रांसमिशन और लास्ट में फीडबैक एनालिसिस। ये 2022 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the entry of new media has made online learning. नए मीडिया के आगमन ने ऑनलाइन अधिगम को कैसा बना दिया? नया मीडिया आ गया तो ऑनलाइन अधिगम हो गया, तो उसको कैसा बना दिया? ऑप्शन देख रहे हैं, secondary source based, dependent on personal sources, institution centric या फिर इंडिपेंडेंट। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, इसको इंडिपेंडेंट बना दिया है। जो जून 2022 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, from the communication view point which one of the following is a cultural institution. संचार के दृष्टिकोण से निम्नलिखित में से कौन सा सांस्कृतिक संस्था है? कौन सी है? ऑप्शन देख रहे हैं, trade organisations, political parties, military alliance या फिर फैमिली। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर, जिसमें कि फैमिली है जो वो हमारी सांस्कृतिक संस्था है संचार के दृष्टिकोण से। मार्च 2023 को जो क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following are the forms of traditional media of communication. कि जो ट्रेडिशनल मीडिया और कम्युनिकेशन है उसकी जो फॉर्म कौन कौन सी है। ऑप्शन देखते हैं, स्ट्रीट डेमोन्स्ट्रेशंस, यक्षगाना, पपट्री एंड हरिकथा और फिल्मी डांसेस। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, जिसमें बी, सी और डी आ रहे हैं। देखते हैं, बी में है यक्षगाना, सी है पपट्री एंड डी है हरिकथा। ये मार्च 2023 में क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Given below are two statements दी हुई हैं, स्टेटमेंट वन है स्टेटमेंट टू। स्टेटमेंट वन है mass line communication was practised by Mahatma Gandhi during the freedom movement. स्वतंत्रता जब आंदोलन हुआ तो उसके दौरान महात्मा गांधी द्वारा मास लाइन संचार का अभ्यास किया गया था। स्टेटमेंट सेकंड है mass line communication is devoid of any purpose and compounds in the anarchic situations. जो जनसंचार है वो किसी भी उद्देश्य से रहित है और अराजक स्थिति को बढ़ाता है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, जिसमें कि statement, statement one is true है and statement second is false है। पहली तो सही है, दूसरी गलत है। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा मास लाइन संचार का अभ्यास किया गया था, ये तो बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है जनसंचार किसी भी उद्देश्य से रहित है, ऐसे तो है नहीं है ना, कुछ, कुछ ना कुछ उद्देश्य तो है ना जनसंचार का, तो इस तरीके से ये गलत है। ये भी हमारा 2023 को क्वेश्चन आया था। तो इस तरीके से और भी काफ़ी क्वेश्चंस हैं जो इस वीडियो में करवा पाना मुश्किल है। और आप देखिए 2012 से 2023 तक इस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं और नेक्स्ट एग्जाम में भी आने की उम्मीद है। और आप इस टॉपिक की थ्योरी और एमसीक्यू को अच्छे से कवर करना, इसके लिए आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें आपको पेपर फर्स्ट के रिलेटेड कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, जिससे आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
दोस्तों, N T A U G C NET exam 2024 को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल सुपर बैच लॉन्च किया है, जिसमें पेपर फर्स्ट के रिलेटेड कंप्लीट स्टडी मटेरियल रहेगा। इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा? नंबर वन पे all ten unit study notes रहेंगे जो हिंदी इंग्लिश में रहेंगे। नंबर टू पे all ten units recorded lectures रहेंगे। नंबर थ्री पे 2012 से दिसंबर 2023 तक all previous year question paper रहेंगे, वो विद आंसर टिक रहेंगे। नंबर फोर पे 2012 से 2023 तक यूनिट वाइज क्वेश्चन रहेंगे। नंबर फाइव पे 2012 से 2023 तक टॉपिक वाइज क्वेश्चन रहेंगे। और इसके साथ साथ आपको फाइव फ्री बोनस भी दिए जाएंगे और इसके भी अलावा आपको फाइव सुपर बोनस भी मिलेंगे। फुल इन्फॉर्मेशन आप जहाँ से रीड कर सकते हो और इसके लिए आप हमारा ऐप Nimi G Net install कर सकते हो। फुल डिटेल के लिए और किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक और व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। थैंक यू दोस्तों।